गुड मॉर्निंग दोस्तों तो मैं आ गई एक नए ब्लॉग के साथ तो यहां पर फ्रेंट यह चना मेरे घर से आया है तो यह खरीब के लाए हैं और यह छोटी वाले चना है छोटा बिल्कुल छोटे चोटे दाने और यह दाल घर का ही है तो यह मैं सोची धूप लगा तो अभी मुझे ना बड़ी भी बनाना है तो मैं थोड़ा सा बड़ी बना लेती हूं और छट पे ना कोयल की बहुत प्यारी की आवाज आ रही है तो आप लोग भी सुनिए फ्रेंड क्यों आप सब्स्वागत है आपके अपने ही चैनल सुभात मरी देशी प्लोग में तो फ्रेंड मुझे बनानी है बरी कि यह बरी में बना रही है और मैंने चना भी अधर डाल दिया तो इसे लिए सबको मैं सूखने देदी हूं कि बरसात हमारे हैं बहुत ज्यादा नमी हो जाता है तो सब खराब हो जाएगा तो मेरा सभी नीचे काम हो गया है जारू पोछा क्लीनिंग का टोटल काम कर दी हू है तो तोड़ा सा सब्जी किसी चीज का बना दूंगी बुजिया वगेरा और पर बूटी बना लूंगी अब दो मोगेरा है इस वज़े से में तब बहुत ज्यादा खरावरे बहुत ज्यादा बिकनेस हो गये फ्रेंड और ब्लॉग भी मेरा सूट नहीं हो पा रहा है में लिए बना लिया है और यह वाली मेरी बहन के लिए बना रही हूं मैं तो आज आईए आप लोग को किनको किनको बरी पसंद है कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और यहाँ पर देखिए यह लेटे पड़े हैं आज कल मॉर्निंग रूटिन बिलकुल मेरी बेकार हो गई है कोई धंग से काम होई ही नहीं रहा है फ्रेंट आप कर संय कर दोड़े हैं में आवाली प्रेंट तो आगया देखे मारे मचली अधिये रही कोतिवादी मचली अधिये रही बड़ी वादी मेरे यहां तो आपको पता ही है तो अभी मैं इसे फ्राइब कर रही हूं और अभी मेरा नास्ता बन गया तो मैंने रात को बनाई थी सब्जी बस वो और रोटी बनाली नास्ता में हो गया और यहां पर बच्चे लोग पढ़ाई कर रहे हैं और यहां पर आसमेंजी मेरे लेसन पर आज की छिलाई करते हैं तो फ्रेंड मुझे आप जाना है चट्पे भी क्योंकि कि मैंने चट्पे चना वगेरा रखा है उसे भी चलाना होगा तो मैं आप चट्पे जाओंगी कि अधर आचारली में डाल दी हूँ और यह रहा दिखिए अलू कचीप से अधर चना है और दूब बहुत तेज़ें बहुत जालते हैं तो चट्पे लेदी के तो फ्रेंड आज कल समय का पता बिलकुल वाए सब्सक्राइब hayır किएखें फसकाट हो शायले, करें मया यहाज रोचिन करवा एवाल सब्सक्राइब क्रेशते मतने हीरा किने करतें, किने साथी हैं, किआप। पतला सा पेस्ट बना लूँगी और इधर कटोरे में मैंने प्याज और अध्रक को पहले से पीस लिया और मेरे टमाटर को भी अलग से पीस लिया तो पहले मैं तेल में मेथी का फोरन डाल के प्याज को फ्राइ कर लूँगी फिर टमाटर भी फ्राइ कर लूँगी और फिर य आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा लाइक कमेंट से जरूर कीजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में थैंक्स पूर वाचिंग माइब